हाय हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। ये हमारा weekly current affairs शो है जिसमें हम कवर करने वाले हैं लास्ट वीक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो शुरुआत करेंगे आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। स्टूडेंट्स, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। आपको अपने पास एक पेपर रख लेना है, उस पर आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखते चलना है। लास्ट में आप देखेंगे कि आप कितने क्वेश्चन यहाँ पर ठीक कर पाते हैं और जितने क्वेश्चन आप ठीक कर पाते हैं वो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि आपका स्कोर कितना आता है। Okay, and we will try कि हर एक सेशन में आपका जो स्कोर है वो इंक्रीज होता रहे। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर आप फर्स्ट एंड सेकंड वीक के current affairs के सेशंस देखना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which day observed as the world heritage day. World heritage day को हम बोलते हैं international day of monuments. International day of monuments भी इसको बुलाया जाता है। इससे रिलेटेड स्टूडेंट्स जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम है international council of monuments and sites. ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने डिक्लेयर किया था 18 APRIL को इंटरनेशनल डे ऑफ मॉन्यूमेंट्स या फिर वर्ल्ड हेरिटेज डे। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा जो राइट आंसर है स्टूडेंट्स वो 18 APRIL है। Now what is the theme of that particular day? इस दिन का थीम क्या रहा है? देखो, हमारे जो कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग ये जो इशू चल रहा है, कोरोना वायरस, हम सब मिलकर फाइट कर रहे हैं, तो इसी से रिलेटेड एक थीम यहाँ पर है, shared culture, shared heritage and shared responsibility. Okay students, तो ये यहाँ पर इसका थीम रहा है। कोई भी आपसे डे पूछा जाएगा तो उसका थीम भी हमें साथ में पता होना चाहिए। अच्छा, इससे रिलेटेड एक और ऑर्गेनाइजेशन जो है स्टूडेंट्स वो क्या है, यूनेस्को है। आपने नाम भी सुना होगा कि यूनेस्को के डिफरेंट हेरिटेज साइट्स होती हैं। हमारे इंडिया में भी यूनेस्को की काफ़ी हेरिटेज साइट्स हैं। तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है स्टूडेंट्स? का हेडक्वार्टर भी पेरिस फ्रांस में है। और यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी कहाँ है? It is in Paris France. Okay, which day observed as the World Hemophilia Day? Hemophilia is a kind of disease which is related to the blood. Blood से रिलेटेड एक डिजीज है। सेवनटीन्थ APRIL, जो आपको ऑप्शन नंबर बी में यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Now what was the theme of that particular day? Theme जो अगर आपसे पूछ लिया जाए यहाँ पर तो इट वाज गेट इन्वॉल्व। इस बार का जो एडिशन था students, it was thirtieth edition. Who has been appointed as the CMD of MTNL? MTNL के सीएमडी कौन बन गए हैं स्टूडेंट्स? अभी आपको एक और बात यहाँ पर पता होना चाहिए, who is the CMD of BSNL? BSNL के सीएमडी कौन है? पीके पुरवर हैं और उनको एडिशनल चार्ज दिया गया है as the CMD of MTNL। वो एमटीएनएल के भी सीएमडी बन गए हैं। यानी अगर आपसे बीएसएनएल और एमटीएनएल दोनों के सीएमडी पूछे जाएंगे तो हम क्या आंसर करके आएंगे? पीके पुरवर करके आएंगे। एमटीएनएल में उन्होंने जो रिप्लेस किया है वो किया है सुनील कुमार को। ओके, तो उन्होंने रिप्लेस किसको कर दिया? सुनील कुमार को यहाँ पर रिप्लेस कर दिया है। मिस्टर पीके पुरवर को एमटीएनएल का जो चार्ज दिया गया है it is for six months.
एंड आप सब जानते होंगे बीएसएनएल और एमटीएनएल के मर्जर की बातें चल रही हैं, तो उसी से रिलेटेड अभी उनका जो सीएमडी है वो भी कॉमन हो गया है। तो हम इन फ्यूचर सोच सकते हैं कि इन दो, ये दोनों क्या कर दिए जाएंगे, आपस में मर्ज कर दिए जाएंगे। दोनों का ही हेडक्वार्टर कहाँ पर है? It is in New Delhi. दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। Which country will host the Asian Boxing Championship 2020? एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करने वाला देश कौन सा है? क्या वो चाइना है, जापान है, इंडिया है या साउथ कोरिया है? यहाँ हमारा जो राइट आंसर है स्टूडेंट्स वो है हमारा India. That is option number C will be the right answer here. अच्छा, इंडिया में अभी स्टूडेंट्स कोई भी सिटी जो है उसको डिसाइड नहीं किया गया है, बस हमें इतना पता है कि जो कंट्री होस्ट करने वाली है वो क्या है, इंडिया है। अभी कब से कब तक होने वाला है? नवंबर एंड दिसंबर में होने वाला है। ही कैटेगरी के लिए कहाँ पर होने वाला है? इंडिया में होने वाला है। सिंस इट वाज इन आप मान इट वाज इन 1980, 1980 में इससे पहले men's Asian boxing championship India में हुई थी और इतने साल बाद अब होने वाली है। यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन और बन सकता है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया। अच्छा, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? It is in New Delhi. New Delhi में इसका हेडक्वार्टर है। और अगर आपसे प्रेसिडेंट पूछ लिए जाएँ तो उनका नाम क्या है? अजय सिंह जो है वो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट हैं। State government has launched an application name S S corona. Delhi government इससे पहले क्या शुरू कर चुके हैं, आपने अगर पढ़ा हो, हमारे लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था ऑपरेशन शील्ड जो है वो भी किसने शुरू किया था, दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू किया था। इसके बाद उन्होंने ये एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है। The app that has been launched by government of India for agri transportation. देखो स्टूडेंट्स, एग्री प्रोडक्ट्स जो होते हैं, अभी आपको पता है खेती के बाद जो हमारी फसल होती है उसकी डिलीवरी के लिए, अब जो भी अनाज है उसकी डिलीवरी कैसे की जाएगी, तो उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है, कृषि रथ है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से हमारा राइट आंसर हो जाएगा। RBI has revise the policy rates. देखो हम सब जानते हैं हमारे जो मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स होते हैं उसको कौन डिसाइड करता है, आरबीआई डिसाइड करता है। मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स में आ जाते हैं आपका रेपो रेट आ जाता है, रिवर्स रेपो रेट आ जाता है। तो अभी रिसेंटली जो हमारे इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है स्टूडेंट्स, उसकी वजह से हमारे जो करंट रिवर्स रेपो रेट है एंड रेपो रेट है दोनों को ही डिक्रीज कर दिया गया है। अभी हमारा जो रिवर्स रेपो रेट है वो कितना है, इट इज़ 3.75%। ओके, अगेन आपसे अगर पूछ लिया जाए what is the current repo rate, repo rate इस टाइम पर हमारा कितना है, इट इज़ 4.4%। Is it clear to you students? 4.4% क्या है हमारा रेपो रेट है एंड रिवर्स रेपो रेट क्या है हमारा 3.75% है। रेपो रेट ऐसा रेट होता है जिस पर बैंक्स बोरो करते हैं मनी फ्रॉम आरबीआई, लेकिन जब आरबीआई के पास बैंक्स अपना जो सरप्लस मनी होता है अगर उसको डिपॉजिट करते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, रिवर्स रेपो रेट बोला जाता है। And in general cases reverse repo rate हमेशा रेपो रेट से क्या होता है, कम होता है। यहाँ पर एक और बात बोली गई थी कि जो हमारा लिक्विडिटी कवरेज रेशियो होता है एल आर होता है वो पहले 100% था और अब कितना कर दिया गया है, 80% कर दिया गया है। अभी लिक्विडिटी कवरेज रेशियो क्या होता है, एक मिनिमम अमाउंट होती है स्टूडेंट्स जो बैंक्स को अपने पास रखनी पड़ती है ताकि इमरजेंसी केसेस में बैंक वो पैसा यूज़ कर पाए। जनरली क्या होता है, इसमें कौन सा पैसा होता है जो रिस्क फ्री होता है, यानी जो गवर्नमेंट डेब्ट्स होते हैं। मान लीजिए किसी भी बैंक ने, मान लीजिए किसी भी बैंक ने अगर गवर्नमेंट, अ, की स्कीम्स में या गवर्नमेंट में पैसा लगाया हुआ है तो वो पैसा वो कभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसको क्या बोला जाता है, एलसीआर रेशियो होता है वो, और वो अभी कितना है, 80% अभी डिसाइड किया गया है। Okay students, now one more important news इसी से रिलेटेड थी कि अभी आरबीआई जो है वो 50,000 करोड़ जो मनी है वो फाइनेंस करने वाला है सिडबी को, नाबार्ड को एंड हमारा जो नेशनल हाउसिंग बैंक है उसको। ठीक है, तो टोटल अमाउंट कितना रहेगा, 50,000 करोड़ रुपीस रहेगा, ताकि उनको थोड़ा फाइनेंशियली हेल्प किया जा सके। Who has been appointed as the ambassador of WWF, that is World Wide Fund. World Wide Fund जो हमारे इंडिया का है उसके एम्बेसडर कौन बन गए हैं? स्टूडेंट्स, उनका जो नाम है he is mister Vishwanath Anand. Okay, so mister Viswanathan Anand जो है उनको बनाया गया है यहाँ पर वर्ल्ड वाइड फंड का ambassador. He is a chess player, हम सब जानते हैं वो क्या है, एक चेस प्लेयर हैं। देखो स्टूडेंट्स, वर्ल्ड वाइड फंड जो है वो ऐसे लोगों को का ग्रुप बनाना है जो एनवायरनमेंट के लिए काम करें। ओके, इसका मेन मोटिव जो है वो यही है। इसके अंदर एक प्रोग्राम शुरू किया गया है जिसका नाम क्या है, environment education programme. Okay, which of these is the fastest app in the world to reach 50 million downloads. आप ऑल ओवर इंडिया में देखेंगे, पहले क्या था, पोकेमोन गो जो ऐप थी वो ऐसी ऐप बन गई थी जो सबसे पह-, सबसे ज़्यादा ग्रो कर रही थी, जिसको सबसे ज़्यादा लोग डाउनलोड कर रहे थे। लेकिन उसके बाद में हमारे इंडिया में लॉन्च की गई ऐप है जो क्या है, आरोग्य सेतु है। यानी इसके लिए हमारा जो राइट आंसर है स्टूडेंट्स वो ऑप्शन नंबर ए है, Aarogya Setu. Aarogya Setu is the fastest app जिसको दुनिया का सबसे तेज ऐप बोला जा रहा है। अगर आप प्ले स्टोर पर जाकर देखोगे तो इसमें ऑलरेडी 50 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हो चुके हैं। अच्छा, आरोग्य सेतु ऐप को लोग इतना क्यों डाउनलोड कर रहे हैं? एक ऐप है जिसके थ्रू आप ये पता लगा सकते हो कि आप कहीं कोरोना वायरस से, अ, अफेक्टेड तो नहीं है, या which state government has launched a website CG Haat for home delivery of essentials. आप सब जानते हैं टोटल लॉकडाउन यहाँ पर चल रहा है, तो आपकी होम डिलीवरी आपके पास की जाए एसेंशियल सर्विसेज की। सीजी हाट जो वेबसाइट हमारा है वो शुरू किया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। यहाँ हमारा जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है। अच्छा, इसको लॉन्च करना किया है किसने लॉन्च किया है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया है। तो who is the chief minister of Chhattisgarh? Bhupesh Baghel जो है वो इस टाइम पर चीफ मिनिस्टर हैं छत्तीसगढ़ के। एंड अनुसुईया जो है वो यहाँ की क्या है, she is governor of Chhattisgarh.
अब यहाँ पर, अ, कुछ स्टैटिक फैक्ट्स हैं जो छत्तीसगढ़ से रिलेटेड हम कवर करने वाले हैं ताकि आपका स्टैटिक अवेयरनेस थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो। छत्तीसगढ़ में दो रिवर हैं जो काफ़ी फेमस हैं, वो कौन सी हैं? One is Mahanadi and the second is Indravati. Okay students, Mahanadi और इंद्रावती दो रिवर हैं जो काफ़ी फेमस हैं, these are related to the Chhattisgarh state. अच्छा, महानदी के ऊपर जो डैम बना हुआ है उसका नाम क्या है? सागर डैम है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सागर डैम कौन सी रिवर पर बना हुआ है, तो महानदी रिवर पर बना हुआ है। स्टेट जो इससे रिलेटेड है वो क्या है? छत्तीसगढ़ स्टेट है। इसके अलावा यहाँ से रिलेटेड दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं जिसका नाम क्या है? Pameda wildlife sanctuary and Gomarda wildlife sanctuary, जो काफ़ी बार आपके एग्जामिनेशन से पूछे जा चुके क्वेश्चन है। Pameda and Gomarda are two famous wildlife sanctuaries in Chhattisgarh. इसके अलावा यहाँ के जो फेमस डांस फॉर्म्स हैं वो क्या है? सैला है, रोत नाच है एंड कर्मा है। Okay students, so these were some of the static facts related to the state Chhattisgarh. Students, next question आपके सामने, Asian Para Games 2020 will be held in which city? एशियाई पैरा गेम्स दो हज़ार बाईस जो हैं वो किस शहर में आयोजित करवाए जाएंगी? तो इसके लिए हमारा जो राइट आंसर है वो Hangzhou which is in China is the right answer for this question. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये सिटी जो है वहाँ पर होने वाले हमारे एशियन पैरा गेम्स। अभी इसके लिए मैस्कोट एक बताया गया, what is the mascot of the Asian Para Games 2022? Five five, it is a kind of bird, वो क्या रहेगा इसका मैस्कोट रहने वाला है। क्लियर है स्टूडेंट्स? अच्छा, ये कब कंडक्ट करवाए जाएंगे? एक्सपेक्टेड है कि अक्टूबर 2022 में चाइना में होने वाले हैं हमारे Asian Para Games. Who bagged the thirteenth International Arab Fiction Prize 2020? So ये फिक्शन प्राइज जो है, अ, कौन, कौन से इनमें से राइटर हैं जिनको दिया गया है? देखिए स्टूडेंट्स, इससे रिलेटेड जो एक नोवेल है, जिस नोवेल के लिए दिया गया है उस नोवेल का नाम क्या है? The Spartan Court. The Spartan Court is that novel जिसके लिए ये फिक्शन प्राइज दिया गया है। और यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर, नंबर ए है, दैट इज अब्दुल्ला हब एशोई। ठीक है, अब्दुल्ला हब एशोई जो है उनको दिया गया है International Arab Fiction Prize for the novel the Spartan Court. Next question आपके लिए है, which of the following bank will waive service, service charges for its ATM transactions? आप मान, आप जानते हैं स्टूडेंट्स, आप जब भी एटीएम ट्रांजैक्शन करने जाते हैं, अगर आपके पास एसबीआई का एटीएम है और अगर आप एक्सिस बैंक के एटीएम से ट्रांजैक्शन करने गए हैं तो आपके ऊपर कुछ चार्जेस लगाए जाते हैं जिनको सर्विस चार्जेस बुलाया जाता है, जिनको कहा जाता है सर्विस चार्जेस। अभी रिसेंटली एसबीआई ने कहा है कि आपके ऊपर कोई भी सर्विस चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे अगर आप किसी भी एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हैं तो। ऐसा करने वाला जो बैंक है वो क्या है स्टूडेंट्स? ऑप्शन नंबर डी है, that is State Bank of India. अभी स्टेट बैंक बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड दो तीन न्यूज़ हैं जो आपको पता होना चाहिए। रिसेंटली एसबीआई ने हंड्रेड मिलियन डॉलर के ग्रीन बॉन्ड्स इन्वेस्ट किए हैं किसमें?
आईएनएक्स में, which is in India International Exchange. India International Exchange जो पार्ट है हमारे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, उसमें 100 मिलियन डॉलर के ग्रीन बॉन्ड्स लिस्ट किसने किया है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किए हैं। इसके अलावा आरबीआई ने एक और चार्जेस वेव कर दिए थे, मिनिमम बैलेंस चार्जेस। देखो हर एक बैंक ने जनरली क्या किया हुआ है कि आपको 1000 से लेकर 2000 तक डिफरेंट डिफरेंट अपने मिनिमम बैलेंस चार्जेस रखे हुए हैं। तो अगर आप मिनिमम बैलेंस नहीं रखते हैं तो भी आपके ऊपर एसबीआई कोई भी चार्जेस नहीं लगाने वाला है। ये काफ़ी अच्छी इनिशिएटिव इन्होंने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Ranjit Chowdhury passed away recently, he was related to which field? Ranjit Chowdhury जो हैं, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? इसके लिए हमारा जो राइट आंसर है स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर सी है, दैट इज एक्टर। उन्होंने काफ़ी फिल्म्स में काम किया है जिसमें से प्रिजन ब्रेक जो है एक मूवी है। इसके अलावा उन्होंने खूबसूरत में भी काम, काम किया है और खट्टा मीठा में भी काम किया है। Has been appointed as the MD and the CEO of Paytm General Insurance Limited. Paytm General Insurance Limited के MD and CEO कौन बन गए हैं? देखो स्टूडेंट्स, विजय शेखर शर्मा जो हैं वो पेटीएम के क्या है, फाउंडर हैं। इसके लिए हमारा जो राइट आंसर वो ऑप्शन नंबर सी है, दैट इज विनीत अरोड़ा। विनीत अरोड़ा को बनाया गया है MD CEO of what? Paytm General Insurance Limited. Comment section में आप सेशन खत्म हो जाने के बाद बताएंगे who is the MD and the CEO of Paytm Payment Bank. Next and the final question for you, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में आज बताना है, what is India's estimated growth rate as per International Monetary Fund? International Monetary Fund ने क्या बोला है कि इंडिया का जो ग्रोथ रेट है वो अभी कितना रहने वाला है। आप हमें Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, Instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसके अलावा देखो स्टूडेंट्स, अगर आप चाहते हैं इस सेशन का पीडीएफ तो वो कल शाम तक अपलोड हो जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम अगर आपके फ़ोन में है तो आपको टेलीग्राम पर सर्च करना है banking basta official. Banking basta official हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसमें इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। सो स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा सेशन। आई होप आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट संडे को आपके लिए फोर्थ वीक का एक सेशन आएगा जो आपको ज़रूर देखना है। So till then, good bye and take care.